इस बहन ने नीड़े लिया है कि 15 दिन बाद हम इनिवस्टी का ताला लगाएंगे ये सच है ये भीमार्मी जैविम संगर्णे की तरब से भी किलिए रहे कि ताला लगाया जाएगा कि बहनों के संबान के लिए सुरक्सा के लिए हमें देश में अंदोलन करना पड़े हमें जेल जाना पड़े नीस अंकोच सरकार बिल्कुल भी भरम में न रहे हमने काफी प्रदेशों के पतादीकारी बुलाए थे उनके समक्ष हमने अपनी बात को रखा था 24 दिसंबर में और हमने इन्वेस्टी के अधिकारे को भी बोला था कि हम चाते हैं कि चर्चा की जाए लेकिन हमें पता लगा है कि जो इस इन्वेस्टी के डीन है वो विदेश में गोमने गए प्रिंसिपल और देश की बेटी युनिवेस्टी के बार वो हर्ताल पर बैठी है और जिन लोगों पर रखायर है वो विदेश में गूम रहे हैं यह करत्य किस प्रकार से और कहां से क्या जा रहा है यह आप सभी लोग जानते हैं और इसी के समयक्स में एक बात मुखे रूप से देश की बेटेओं को मुखे रूप से कहना चाहता हूं कि ये एक बेटी का सवाल नहीं ये देश में लाखों बेटी के उपर हो रहे अत्याचार हो चाहे सिक्सक को लेकर हो चाहे वो चाहे वो किसी भी परकार से उत्पिडन हो महिला हो का और इसके लिए बाबा साफ डोक्टर अमबेटगर ने हिंदु कोड़ बिल के खिलाप मैं देश की बेहन बेटे को मुखे रूप से कहना चाहता हूं कि आपको बाबा साफ डोक्टर अमबेटगर के बारे में बताया है नहीं गया आपको केवल वो चीजे पढ़ाए गई जिनक्या आपकी लाइफ से कोई मतलब ही नहीं है आप उनको फॉलो कर रहे हैं यह जिस क लोहा लेकर इस देश की महिलाओ के लिए लड़े और आज उस लड़ाए को देश की बेटी डॉक्टर रीतु सिंगा वे बढ़ा रहे हैं मैं देश की बेटियों से कहना चाहता हूं कि हमें इस भोके में नहीं रहना है कि हम इस दिन का इंतिजार कर रहे हैं कि कब हमारा अधियों का मामला है है तो आस जीश प्रकार से सरकार के द्वाला है देश की बेटियों का हुस्पिडं किया जा रहा है हम एक कहना चाहते हैं acesso स्ब लोग कहते कि बीमार ने बालते नियोड़ा कड़़ें लेकिन मझबूरी आ नहीं है कि क़े रख UH कि कप तक नियाए लो कर भी अगे आपको या आपको मैं देश की बे Actor से कहना का कि इस्ट महों इस्ट्रोंग जूता पाइन के रखना होगा इस्ट्रों जूता पाइने के रखना और विरोध्यों को एकसे संगा को मजबूती से कस के बांद लिजिए महुं कभी भी खराब हो सकता है इसलिए आज हमारी बेहन रीतु सिंग ने ये नीड़ने लिया है भीमार में जैविम संगडन का ये करतव है और इसके लिए हम परतिबत भी है कि बेहनों के सम्मान के लिए सुरक्षा के लिए हमें देश में आंदोलन करना पड़े हमें जेल जाना पड़े नी संकोच सरकार बिल्कुल भी भरम में न रहे हैं और इस बेहन ने नीड़े लिया है कि पंदरा दिन बाद हम इनिवस्टिका ताला लगाएंगे ये सच है ये भीमार में जैविम संगडन की तरफ से भी किलिए है कि ताला लगाया जाएगा और अगर पंदरा दि है ऐहिस्पी अफी हमारेटी आदिवासी अलप संक्यम DID नहीं हो रहा है यहां ओंसी है जो एक ढरारी क आठी बाबास साथ की तो अब बीच में ये चाहते हैं कि बाबा साब ने सब कुछ गवा दिया, इन लोगों ने अपने नोकरी छोड़ दी, लेकिन ये चाहते हैं कि हमारे किसी भाई की नोकरी नहीं छुटे, और किसी का घर नहीं जले, ये सिखसक देश के अंदर करांति लाना चाहते हैं, इसलिए मैं देश के इस् दिन तक इन्तजार करेंगे और पंदरा दिन बाद हम आलांस करेंगे कि पुर्य देश का इस्टुडेंट विंग दिल्ली के और कुछ करेगा, पुरा बहुजन समाए दिल्ली के और कुछ करेगा, इस दोरान में गौशना और करता हूँ, कि देश की जतनी भी जिन में SCHT OBC मानलटी अल्पसंख्या बच्चों का एड़िशन नहीं हो पाता है लेकिन सविधान में क्या लोग है सविधान में तो अरक्षन जीरो बैलेंस पर एड़िशन ओना होता है और यह लिखा है सविधान में कि युनिवर्ष्टी कालेज को तभी परमिशन दी सब्सक्राइब करेंगे कि जिरो बैलेंस पर जब सविधान में निखा है तो इनमिशन मिलना चाहिए भी समी तो नहीं झांगे मैं जानता हो एक PSisch मरुटी के बच्चे आज second डिपलमा डिक्री नहीं ले पा अम्बेटकर मुमेंट के बहुत बड़े रिसर्चर हमारे प्रोफेसर डॉक्टर रतनलाल जी मैं सरकार से एक बात और कहना चाहता हूं क्या फुले साव अम्बेटकर की बात करना गलत है कितना उत्पिडन उनका किया जा रहा है हम सरकार के और सासन प्रसासन से भी कहना चाहत हैं मैं प्रोफेसर डॉक्टर रतनलाल की तरब से कहना चाहता हूं कैं सरकार को भी कि वह एक अपने समाज की विचार्थार को आगँ बढ़ा रहे हैं जिनκे वज़े से ओन्मगरी कर रहे हैं उस भी चार्थार को आगँ बढ़ा रहे हैं वो चाहते हैं कि देज कि इसके बहुजन समाज के बच्चों का भभीशर। शुदरे वो उस पर काम कर रहें। तो आपको क्या तकलीव है। आप उनको suspense करते तें। युनिवर्स्टिय से निकाल देते हैं। कि बच्चों को कितने हजारों बच्चों को तयार कर रहे हैं। मैं उनकी तरफ से बात क्याना चाहता हूँ कि हम सासन प्रसासन का सम्मान करते हैं वड़ना डरते तो हम किसी के बाप से भी नहीं है जिस दिन ये भाई तया करेंगे हम बता देंगे कि हम लोग कितने लोग हैं कितनी ताकत में आए और हमने करके भी दिखाया है इसलिए जो डोक्तर प्रोवेशर रतनलाज जी का जो प्रोमोशन रुखावा है उनका प्रोमोशन अगर नहीं किया गया तो ये भी आंदोले ने भेंकर रूप लेगा ये भी गोश्ना और एक बहुर भाई है हमारे प्रोवेशर लक्षमन याद जाता है आखिडिली निउवेश्टी के लोग करने क्या चाहते हैं हम तो यह कहना चाहते कि आप चर्चा कीजिए न अगर आपको डोक्टर अंबेडगर की विचारधारा से नफरत है तो फिर आपको कुरसी पर बैठने को अधिकार नहीं है तो कि यह कुरसी सविधान की द फर्ची अफायर करा कर डोक्टर रितुक के खिलाब फर्ची अफायर करा है और उनको फर्ची तरिके से निकला गया और वो फर्ची अफायर करने वाले लोग कौन है United को एरश्टिक नहीं कहलाता और जो जिन विद्यालों के अधिकारियों ने या प्रिंसिपन ने जो ए रचना घटना रची है जो एक खेल खेला है ऐसे लोगों पर कठोर कारवाई नहीं होती तो नहीं कोई भीमार में जविम संगड़ा ना कारे करता चुप रहेगा ना कोई हम लोग को पुरे देश मेले जाएंगे और इस देश की सभी तमाम युनिवर्स्टियों से भी अवह अपने भाई की बात को सुनने हो कि तयारी कीजिए यह वक्त अब सिक्सा के पढ़ती करांती करने का गया है क्योंकि मैं जानता हूं कि नोक्रिया नोक्रिया कम मिलेगी आपको सिक्सा ही नहीं दे रहИं तो नोक्रिय कहां से मिलेगी आपको और शिक्सा नहीं मिलेगी तो कैसे नोक्रिय मिलेगी आपको तो मैं युवाओं से भी यह कहना चाहता हूं कि तैयार रहिए Engineer अब लड़े ही लडने का वक्त आ गया है इसलिए सम्मानी साथियों अब अपनी बात को हमारे बीच में बाकी हमारे साथ ही रखेंगे मैं कहना चाहता हूँ अंतिम में कि इस मुमेंट के लिए और खास कर देश के सिक्सित और इस्टूटेंट विंग के लिए मैं आज दिल्ले से बादा कर रहा हूँ जितने SZ, ST, OBC मुमेंट के लोग बच्चों को इस्कूलों में विद्यालों में इनियुवर्स्टियों में दाखला नहीं दिया जा रहा है झाल